फिल्म की शुरुवात हुई फ्यूचर इन्ही काफी आगी के टाइम से, जहां आमें दिखाया गया कि एक कंप्री ने कुछ एंड्रोइट्स, यानि इनसान जिसे दिखने वाले रोबोट्स बनाई, जिने सिम्यूलन्स कहा जाता है, जो इस मूवी का नाम भी है, इन सिम्यू हर हाल में इनसान की बात माननी है, क्योंकि इने द्रैसल इनसानों की मदद के लिए ही बनाया गया था, इस तरह डिजाइन किया गया था, कि वो इनसान का हर काम करें, इसकी बाद हमें कपल को देखते हैं, जो दोनों हिस्बिन वाइफ थे, इनमें हिस्बिन का नाम इवान इनोंने भी अपने घर में एक बोड़ी सिम्योलन ट्रकी हुई थी, जो इनके सारे काम क्या करती थी, क्योंकि इवान को पियानो बजाने का बोग शोक था, जबकि उसकी वाइफ हमेशा पेंडिक्स मनाने में मस्रूफ रहा करती थी, अब इवान को हर रोज एक सपना आया करत हर रोज इस सपने की वज़े से इवान घबरा कर उठ जाय करता था, वो सूचता है कि ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं, तो फिर क्यों यह सपना मुझे बार बार बर बरेशान कह रहा है, इस बारे में उसने कई बार अपनी वाइफ को भी बताने की कोशिश की, जिस पर वो इवान से अलग कमरे में रहती थी, जा इवान का जाना मना था, अब हम रोबर्ट कंपनी की पुलिस को देखती हैं, जिनका काम इन रोबोट्स पर नजर रखना था, यह ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं, अगर कोई गरबर है, तो उन्हें फोरन पकड़कर बेंड कर दिया यहां एक डिटक्टिव को एक सिम्यूलेंट जिसका नाम एसमी था, उसे डूरने का कान मिला था, जो पिछली तीन साल से तो बन थी, लेकिन अब अचानक उसके सिग्नल्स एक्टिव हो गई हैं, चल पड़े हैं, जिस वज़ें से वो भाग गई और अब उसको कोई अता प पिर डिटक्टिव को मुका मारकर नीची गिरा दिया, पिर दुपारा गिरेबान से पकड़कर उसे उठाया, और इस बार तो सीडियो से ही नीची पहंग दिया, जो करने की बाद वो यहां से भागने लगी, अब यह ज़स काफी अजीब थी, क्यूंकि सिम्यूलेंट का ए एकदम जैसे जाम हो गई, यानि के रुख गई, डिटक्टिव जब आगे बढ़ा, तो उसे इसी रुकी हुई हालत में एसमी दिख जाती है, जो बाइक लेकर बस भागने ही वाली थी, पर शूट से रुख गई, और अब डिटक्टिव उसके गले में एक कॉलर डिवाइस लगा कर पकड़ लेता है, फिर वो एसमी को अपनी आफिस चोड़कर दुबारा से उसके घर में आया च्छान बिन करने के लिए, अभी वो तलाशी ले ही रहा था, कि तबी यहां एक लड़का आया, जो एक साइंटिस भी था, और हैकर भी, यहां वो अपना नाम केसी बता जो जान कर केसी को काफी हैराने हुई, खर जब वो वहां से गया, तो डिटक्टिव को और चान बिन करने पर वहां एक डाइरी, एक मशलियों वाला टैंक और एक किताब मिली, जो दिख डिटक्टिव काफी हैरान रहा गया, सोच में पढ़ गया, क्योंकि अभी तक किसी भ रोबोट वाली चिप निकाल दी गई थी, उसकी पूरे जिसम को स्केन, इन्ही चेक करने की बाद पता चेला, कि सिम्यूलेंट बनाती वक्त, उसकी अंदर जो कोड डाला गया था, उसे पूरे तरह से बदल दिया गया है, और अब जो कोड उसकी अंदर है, उसकी वुज़ जैसे वो रोबोट नहीं रही, बलकि उसकी अंदर इन्सानों वाली फिलिंग्स आ गई है, दिमाग को चेक करने पर इन्हें केसी की यादे में मिलती है, जिससे ही समझ गई कि इसका मतलब कि एसमी और केसी एक दूसरे को पस्यान करते थी, अभी जैस बहुत हैरान कुन थी क्योंकि अभी तक किसी वे रोबोट में इन्सान जैसे फिलिंग्स नहीं थी, और इन्हें उस इन्सान को डूरना था, जिसने एसमी के सिस्टम को हैक करके, यानि उसे अपने कंट्रोल में करके, उसे पूरा बदल के रग दिया, मजए जानकारे हासिल करने के लिए डिटेक करने के लिए डिटेक्टिव फोरन भागा, लेकिन केसी पहले इवान से भाग गया, उधर इवान की वाइफ पॉल में नहा रही थी, लेकिन उठोड़े परेशान दिख रही थी, उसे नॉर्मल करने के लिए जैसे इवान उसके पास आने लगा, तो उसकी वाइफ ने दू का क्लोन, डुप्लिकेट था, तो अब यहां सचाए सामने आती है कि इवान खुद भी कोई इनसान नहीं, बलकि एक सीमुलेंट है, उसकी वाइफ ये सचाए उसे दिखाती है, वो उसके सीने की जिल्द को हटा कर वहां लगी चिप दिखाती है, जो देखकर इवान काफी ह परिशान रहे गया, देती हुए कीता है, कि नहीं ये जोट है, मुम्किन नहीं है, मैं कोई रोबोट नहीं, बलकि इनसान हूँ, इस वर उसकी वाइफ कहती है कि नहीं, तुम सच में एक रोबोट हो, मेरी हिस्बेंट जैसा क्लोन हो, दरासल जो बार बर तुम्हें एक्सि कि अगर हमेंसे कोई मर गया, तो हम शादी नहीं करेंगे, बलकि एक दुसरे के क्लोन के साथ रहेंगे, इसलिए, यहां मेरा भी क्लोन बनवा लिया गया था, और मेरी हिस्बेंट का क्लोन तो यह तुम हो, एक्सिडेंट वाली बात, मैं बार बार तुम से इसलिए चुपा वो इवान को पहाने से सुला कर उसका सिस्टम बेंट कर देती है, तोड़े गर बाद यहां केसी आया, जो खुद को उस रोबोट कंपनी का वरकर बताता है, जिसका काम रोबोट को चेक करके होने वाली खराबियों को ठीक करना है, यहां इवान की वाइफ कहती है, कि इसमे यह बार-बार उनकी यादों को देख पा रहा है, बार-बार आपसे प्यार करने, आपके साथ रहने की जिद, इसलिए कर रहा है, क्योंकि इसके अंदर आपके हिस्बन वाले ही फीलिंग्स है, जिस पर इवान की वाइफ कहती है, पर अब मुझे एक सिम्यूलेंट की साथ नहीं रहना, इसलिए तुमें से पूरी तरह से बंढ़ करके खत्म कर दो, जिस पर कीसे उसी मश्वबरा देता है, कि बजाए इससे पूरी तरह से बंढ़ करने की इसी एक हास एरिया में भीच दो, जिसकी बारे में मैं जानता हूं, जो कह trata में वह एक帶 साथ एक सीम्यूले तो वो खत्म ना करने का फैसला करकी उस एरिया में भीजने के लिए टाइम मांगती है। और डिटेक्टिव रोबर्ट कमपनी की मेनेजर से आकर मिला। जिसे वो एसमी के बारे में सब कुछ बता कर केसी के बारे में पूछता है। जानकारी हासिल करने के लिए। वो बता द हैं बलकि हमारी कमपनी का सबसे जहीन साइंटिस्ट हैं। और इस नहीं सबसे पहले एंड्रोइड रोबोट्स बनाना शुरू किये थी। लेकिन वो जल्द उसने ये काम और नोक्री दोनों ही छोड़ दी। क्योंकि उसे लग रहा था कि बशकी सिमुलेंट रोबोट्स है इनके अंदर फिलिंग्स इमोशन्स नहीं पर फिर भी इनका ख्याल करना चाहीं। इनसान इन्हें सिर्फ अपने नोक्रों की नजर से देखती हैं। थोड़ी बहुत थक उन्हें भी मिलने चाहीं। उदर इवान की वाइफ उसे उस एरिया में लेकर आती हैं जहांपर बा मारी वाइफ से तुम दुबारा मिल जाओ वापीस आई तो तुमें मेरा साथ देना होगा, मेरे साथ चलना होगा। और टेक्टिव को क्योंकि कैसे भी करके कैसी को पकड़ना था। इसलिए वो उसकी गाड़ी की लोकेशन इन्हीं इस वक्त वो कहा है उसे हैड कर लेता है लेकिन क्योंकि उसका अकाउंट में ही बना हुआ था तो लोकेशन का उसे पता नहीं चल पाता। फिर वो एसमी को ही दुबारा से होश मिलाकर कैसी की बारे में पूछने लगा। वो सुन तो रही थी लेकिन पर सर नीचे की करके खड़ी थी कैसी की बारे में कुछ नहीं इवान की क्लोन को अभी बेकिन नहीं आ रहा था कि मैं एक सिम्यूलेंट हूँ इसलिए वो उस जगह पर गया जहां असली इवान का एक्सिजेंट हुआ था यहां आकर उसे एहसास हुआ कि तो वही जगह है जो बार बार मेरे सपने में आती थी तो वो समझ किया कि सच में म इंचिप निकाल देता है जिससे अब वो इंसानों की तरह जिनकी को जारेगा अपनी मर्जी का मालिक होगा कोई उससे बन नहीं कर पाएगा अब उसकी इस नए जिनकी के कुशी मनाने के लिए केसियों से एक क्लब में लेकर गया डिटर्टिव क्योंके काफी देड़ से के किसी की लोकेशन ट्रेल्स कह रहा था तो आखिर अब उसे इस क्लब की लोकेशन मेल ही जाती है यहां लगे कैमरा में जब उसने इवान को देखा तो वो उसकी मालिक इन्हें इवान की वाइब से भी राप्ता करने की कोशिश करता है ताकि कि किसी तरह वो केसी तक पहुन किसी नहीं बनाया था वो उसके साथ आकर डांस करने लगी वो आपस में किसी प्लैन को लेकर बातिंग कह रहे थी तो अब यहां हम जान पाए कि किसी दुनिया भर के सभी एंड्रोइड रोबर्स को कमपनी के बनाए गए उन चार असलों से अजाद करवाना चाहता है तकि वो भी अराम से अजादी वाले जिन्गी को जाड़ सकें इंसानों के उकम पर ना चले उनके जिन्गी किसी क्या जैसी ना हो खाय कलब से बाहिरा कर यह उस रोबर्ट कमपनी के पार्किंग एरिया में गए जहां यह उस कमपनी के सबसे बड़े साइडिस्ट को अगवा कर उससे कमपनी के मेन सिस्टम की आईडी और पासवर्ड लेकर पूरे सिस्टम को हैक करकी उसमें वाइरस डाल देते हैं ताकि रोबर्स के लिए बनाए गए चारों सुलों को बंद किया जा सके लेकिन इस वाइरस की अपडेट होने इन्हें इसके काम करने में दो दिन लग जा लेकिन डेक्टिव अपने उसी खास गन से शूट करकी उसे वही रोग देता हैं यह उसे पकड़कर अपनी आफिस में लाइं लेकिन इन्हीं पता चला हम इसे ना तो है कर सकते हैं ना है इसके कोड को देख सकते हैं क्योंकि केसी ने इसकी सिस्टम पर बहुत सारी स्क्योर लगा थोड़ी दिर में वो पूरी तरह तबाह हो चाती है अब क्योंकि इवान की वाइफ की पास डिटेक्टिव की कॉल आई थी इसलिए वो इवान से मिलने के लिए उस एरिया में आई जो इस वक्त बाहर कहीं से आ रहा था उसे इतना बदला हुआ देखकर वो काफी हिर पर इवान उसे कहते हैं कि मैं सब कुछ तुमारे लिए करता हूं खुद को भी मने तुमारे लिए ही बदलवाया हैं ताकि तो मुझे अपना असली अजबन समझ करे अपना लो और हम एक साथ हसी खुशी रह सकें इन बातों के तुरान वो काफी करीब आ चुके थी लेकिन इवान की वाइफ को अजीब लगा तो उसे रोकर वहाँ से चली जाती है लेकिन शान को इवान तुबारा से उससे मिलने के लिए गर गया जहां उसकी वाइफ अपने दोस्त के साथ थी उससे किसी और के साथ देकर इवान को जलन हुई वो अपनी वाइफ से इस बार में ब इस बारे में बता देती हैं कि तुम्हें पकड़ने के लिए डिटेक्टिव आ रहा है तो निकलो वहां से यह जानकर कैसे जल्दी से इवान की पास आकर इस सब कुछ बताता है पूछने लगा कि अब बताओ छुपने के लिए हमें कहां जाना चाहिए इस पर इवान ने जव करती हूँ इसलिए तुम्हारी वहां से जाने से पहले ही मैंने उसे बता दिया रवूपने जान बचा कर वहां से बाग गया यह सुनकर डिटेक्टिव को बहुत गुसाया इसलिए वह एसमी को खोड़ पीटने लगता है साथ ही उसे मुकमल बंद करने का हुकम देता है जि अब भी फार्म हाउस के लिए निकल गया रात होता है इवान और केसी फार्म हाउस पूमच गई लेकिन अगली सुबा जब केसी बाहिर आया तो वहां डेक्टिव भी आ जुका था जो उसे गन पॉइंट पर ले लेता है उसे रोकने के लिए केसी आगे बड़ा दुनों की हता पाई होई जिस बेच डेक्टिव को गोली लग जाती है या कैसी भी जखमी हो गया और जब उसने अपने चोट पर हाथ लगाया तो वहां से खून की बज़ाई सफीज रंग का लिकृट निकल रहा था जिससे हम समझ पाई कि कैसी भी असल में एक सिम्योलेंट है उसे डेक्टिव पर बहुत गुसाया तो वो उसे उठाकर दोर किरा देता है डेक्टिव को तो पहले एक गोली लगी थी जा अव वो और जखमी हो गया तो अपने आखरी पल गुजाने के लिए वो शेट में गया जहां इवान भी उसकी पास आकर बैठ जाता है जिसके थोड़ ही दिर बाद डेक्टिव की मौत हो जाती है और इवान वापिस वामाउस में आ गया अब दिखाया गया कि दो दिन की बाद यी वाइरस अपडेट होकर पुरी दुनिया की सिस्टम में फैल गया जिससे रोबोट पर लगाए गया एसुल तोड़ गई और इस तरह से रोबो काका जूए भी दिया जैसि मैं मलू गा यहां मैत अलिक असले केस हैं जिसे हम जान पर इस सारा प्लाइन असले केसी का था जिस ने अपना बीर का यह काई आपकर आप लगार जूर 2 री होई तोड़ी दिए कपना केसी बानक चेथा टल़ करम आ administrators को देखता है चोी 6 का दर स मारा गया, इवान भी अपनी वाइफ के पास आया, उसे आखरी बार मनाने के लिए, जो इस वक्त पूल में थी, लेकिन एक बार फिर वो उसे अपनाने से इंकार कर देती है, इस बार तो इवान को इतना गुस्सा आया, कि वो अपनी वाइफ को बालों से पकड़ कर पानी में डबोणी लगता है। वह उसे पानी में ये लगता है जिसे उसकी मोट होचाती है। अब इवान उस कमरे में गया जहां उसकी wife का clone पढ़ा था जिसे उसने अपनी wife की मरने के बाद on करना था तब इवान वहां जाकर उसे activate on कर दीता है ताकि अब की बात वो उसके सार जिन्दी को जार सके अब एक जगा इन सारे रोबोट्स की बोली लग रही थी जिनमें एसमें भी शामिल थी जिसके सारी यादश्ट मिटा दी गए थी ताफी महंगे दामों केसी उसे एक आदमी के जरिये खरीद लेता है वो जैसे गारे में आकर बैठी वह केसी भी था जो सी देखकर बहुत कुछ हो जाता है क्योंकि अब वो एसमें के साथ जिन्दी गुजारने वाला था हलांके बेशक उसकी आदश मिटा दी गए थी दोनों वहां से निकल गए अपनी नई जिन्दी के शुरवात करने के लिए और इस के साथ इस मूवी की कहानी इधर ही खत्म जाती है